Welcome to all students in pharmaceutical university exam perspective. Pharmaceutical जो फार्मेसी के यूनिवर्सिटी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आज ये क्लास रखी है, इसमें 20-25 इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस फार्मास्यूटिक्स के अपन यहाँ कंसीडर करेंगे, स्टडी करेंगे उनके बारे में। जो शॉर्ट क्वेश्चंस जो आते हैं, जो पैटर्न चेंज में शॉर्ट क्वेश्चंस भी शामिल किए गए हैं, वन वर्ड या वन सेंटेंस या वन पैरा के जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं उनको लेके डिस्कस करेंगे 20। तो लीजिए चालू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके, who is the considered as the father of Indian pharmacy? Father of Indian pharmacy किससे कहा जाता है या किसको फादर ऑफ इंडियन फार्मेसी का दर्जा दिया गया है? तो यहाँ पे ध्यान रखना है आपको एम एल श्रॉफ, ठीक है। तो ये एम एल श्रॉफ भी आ सकता है, महादेव लाल श्रॉफ भी आ सकता है, डोंट गेट कंफ्यूज, है ना। Mahadev Lal Shroff is the father of Indian pharmacy. दूसरा question, what is the primary purpose of tertiary packaging in pharmaceuticals? Pharmaceuticals में टर्शरी पैकेजिंग का महत्व बताइए। टर्शरी पैकेजिंग आपको ध्यान रखना है, जब पूरा प्रोडक्ट बनने के बाद जो शिपिंग में जाना है प्रोडक्ट, जो बैच शिपिंग में जाना है, ट्रांसपोर्ट में जाना है, तो उसको ध्यान में रखते हुए जो पैकेजिंग की जाती है ताकि ट्रांसपोर्ट में किसी तरह का कंटामिनेशन नहीं हो, प्रोडक्ट बर्बाद नहीं हो, आराम से जहाँ तक उसको पहुँचना है वहाँ सेफली पहुँच जाए, उसके लिए जो पैकेजिंग की जाती है वो टर्सरी पैकेजिंग कहलाती है। तो इसका टर्सरी पैकेजिंग में शिपिंग ध्यान रखना है, शिपिंग यानी ट्रांसपोर्ट। तो वो पैकेजिंग जो शिपिंग को ध्यान में रखते हुए की जाए ताकि प्रोडक्ट जो है वो अपनी सही क्वालिटी में गंतव्य तक, जहाँ तक उसको पहुँचना है वहाँ तक पहुँचे। तो tertiary packaging is used for bulk handling and shipping. Tertiary packaging is used for bulk handling and shipping, providing the final barrier to protect product during handling, storage and transport. Handling, storage और ट्रांसपोर्ट के दौरान प्रोडक्ट में कोई तरह का कंटामिनेशन नहीं हो, प्रोडक्ट की क्वालिटी बनी रहे, इसलिए टर्शरी पैकेजिंग का बड़ा महत्व है। Next question, what is pharmaceutical packaging? Pharmaceutical packaging क्या होती है उसके बारे में बताइए। तो फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग जैसे हम बार-बार कह रहे हैं कि जहां मैन्युफैक्चर हुई ड्रग और वहां से लेके जहां तक पेशेंट तक पहुंचेगी, तो जिस क्वालिटी में बनी है उसकी क्वालिटी पेशेंट तक जाने तक एकदम मेंटेन रहे, उसके अनुसार उसको पैकेज यानी उसको पैक किया जाता है। तो पैकेजिंग का बड़ा महत्व है। अगर पैकेजिंग ढंग से नहीं होगी तो प्रोडक्ट की क्वालिटी जैसी पेशेंट तक पहुंचनी चाहिए वैसी नहीं पहुंच पाएगी, इसलिए पैकेजिंग का बड़ा महत्व है। तो pharmaceutical packaging involves the process and material used to protect, store and transport drugs.
है ना। यानी कि जो प्रोडक्ट बन रहा है उसको प्रोटेक्ट करने में, स्टोर करने में, ट्रांसपोर्ट करने के दौरान उसकी एफिकेसी, सेफ्टी और स्टेबिलिटी बनी रहे। प्रोडक्ट जिस फॉर्म में बन रहा है, जिस स्टेबिलिटी का बन रहा है, जिस एफिकेसी का बन रहा है, पेशेंट तक पहुँचने के दौरान उसकी एफिकेसी, सेफ्टी, स्टेबिलिटी वैसी ही रहे, किसी तरह का उसमें बदलाव ना हो, उसके लिए फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग की जाती है। Next question, what is notable disadvantage of plastic packaging in pharmaceutical? Pharmaceutical में जो प्लास्टिक मटेरियल यूज किया जाता है उसका मुख्य डिसएडवांटेज बताइए। उसका मुख्य डिसएडवांटेज बताइए कि फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग में जो हमने प्लास्टिक यूज किया उसका बड़ा नुकसान या बड़ी हानि उससे क्या हो सकती है। तो प्लास्टिक जो है वो बड़ा रिएक्टेबल मटेरियल होता है, है ना। तो plastic easily react with the products and altering their physical and chemical properties. कई सारे प्रोडक्ट के साथ प्लास्टिक रिएक्ट करके उसकी स्टेबिलिटी और एफिकेसी को खराब कर सकता है। ये ही प्लास्टिक का मुख्य नुकसान है। Name three types of packaging testing methods. Package यानी कि पूरी पैकेजिंग होने के बाद, पूरी पैकेजिंग होने के बाद पैकेजिंग सही हुई है या नहीं, it is correct packaging और नॉट, इसको चेक करने के लिए कौन से तीन टेस्ट किए जाते हैं। तो शॉर्ट फॉर्म में आपको याद रखना है D V T, drop test, vibration test and drop D V C, drop test, vibration test and collapsibility test, है ना। ये तीन नाम के, इस तीन नाम के टेस्ट पैकेजिंग को चेक करने के लिए किए जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ सकते हैं one line questions. Mention two advantage of glass packaging. Glass packaging के दो मुख्य फायदे बताइए कि ग्लास ही क्यों यूज किया जाता है। तो पहला जो फायदा है, ग्लास नॉर्मली ग्लास जो है वो ट्रांसपेरेंट होता है, तो ट्रांसपेरेंट होने की वजह से हम आराम से जो अंदर प्रोडक्ट है उसका विजुअल इंस्पेक्शन कंटिन्यूअसली कर सकते हैं। कोई भी पेशेंट या जिसके पास भी वो प्रोडक्ट रहेगा वो आराम से बाहर से देख के उसका विजुअल इंस्पेक्शन कर सकता है। तो पहला तो फायदा हो गया कि ग्लास जो है इट अलाउज विजुअल इंस्पेक्शन। और दूसरा जो है मॉइस्चर, जो सेंसिटिव प्रोडक्ट है जो मॉइस्चर से खराब हो जाते हैं उनके लिए ग्लास का बड़ा डिसएडवांटेज है, क्योंकि ग्लास के अंदर मॉइस्चर एंटर नहीं कर सकता। तो moisture sensitive product, moisture sensitive product के लिए ग्लास एकदम सही स्टोरेज मटेरियल है। Next question, what are pharmaceutical aids? Pharmaceutical aids के बारे में बताइए, फार्मास्यूटिकल एड्स क्या होते हैं। तो जैसे हमने समझा कि डोजेज फॉर्म जो बनती है वो दो चीज़ों से बनती है। कोई भी ड्रग की डोजेज फॉर्म जो बनेगी वो दो चीज़ों से बनेगी, यानी कि यूँ कह सकते हैं कि dosage form is equal to drug यानी कि एपीआई जो उसके अंदर एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है और उसके अलावा जो दूसरी सारी चीजें डालेंगी वो या तो एक्सिपिएंट कहेंगे उसको या कहेंगे फार्मास्यूटिकल एड्स। इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे मान लो किचन में कोई सब्जी बना रहे हैं, फॉर एग्जांपल चने की दाल बना रहे हैं, तो उसमें सिर्फ चने की दाल कभी नहीं डलती है, उसमें उसके अलावा सत्रह चीज़ें और डलती हैं, तेल, घी, जीरा, हल्दी, नमक, मिर्च, उसकी प्रोडक्ट, उसकी मतलब पैलेटेबिलिटी को बढ़ाने के लिए। सीधे चने की दाल तो कोई नहीं खा सकता, तो इसी प्रकार सीधा पैरासीटामोल या सीधी कोई भी ड्रग की डोजेस फॉर्म नहीं बनती, बहुत कम मात्रा में डोजेस फॉर्म होता, ड्रग होती है डोजेस फॉर्म में, तो उसकी पैलेटेबिलिटी को बढ़ाने के लिए उसके मतलब उसको आराम से पैलेटेबल फॉर्म में बनाने के लिए ताकि पेशेंट आराम से ले सके, उसको डोजेस फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है। तो जो ड्रग के अलावा सारे मटेरियल होंगे वो सब कहलाएँगे फार्मास्यूटिकल एड्स। तो फार्मास्यूटिकल एड्स क्या है? Pharmaceutical aids are substances used in the manufacturing और compounding of pharmaceutical dosage form. Pharmaceutical dosage form को बनाने में ड्रग के अलावा जो भी चीज काम में ली जाएँगी वो सारी क्या है? फार्मास्यूटिकल एड्स। इससे क्या होगा? इससे प्रोडक्ट का टेस्ट बढ़िया बनेगा, ऑर्डर मेंटेन रहेगी और फ्लेवर जो है वो पैलेटेबल बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किन्हीं दो फार्मास्यूटिकल एड्स के नाम लिखिए, आराम से लिख लेंगे, है ना। कलर इंपार्ट करने के लिए कलरिंग एजेंट, फ्लेवर बढ़ाने के लिए फ्लेवरिंग एजेंट, ज़्यादा बिटर इन टेस्ट है ड्रग तो उसको मीठा करने के लिए स्वीटनिंग एजेंट। ये आपके हो गए फार्मास्यूटिकल एड्स के एग्जाम्पल। चलिए next question, why are preservatively preservatives commonly used to pharmaceutical and food products? Pharmaceutics में और फूड प्रोडक्ट्स में जो है प्रिजर्वेटिव क्यों डाले जाते हैं? प्रिजर्वेटिव जैसे नाम से ही पता चल रहा है, प्रिजर्व करने के लिए, यानी कि लंबे समय तक उस फूड प्रोडक्ट को और फार्मास्यूटिकल फॉर्म को हम लंबे समय तक काम में ले सकें, उसकी जो भी एक्सपायरी डेट की जो अवधि है उसके दौरान वो ख़राब ना हो, इसके लिए प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं। अब इसको देखिए लैंग्वेज में कैसे लिखा है, preservatives are added to enhance stability. जितना प्रिजर्वेटिव सही ढंग से डाला गया है वो प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा, उसमें किसी तरह का माइक्रोबियल कंटामिनेशन को प्रिवेंट करेगा and increase resistance against environmental factors, thereby extending their shelf life of product. Product की सेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं। प्रिजर्वेटिव प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी बढ़ाते हैं। प्रिजर्वेटिव जो है माइक्रोबियल कंटामिनेशन यानी सूक्ष्म जीवों के आक्रमण से प्रोडक्ट को बचाते हैं ताकि प्रोडक्ट की सेल्फ लाइफ जो है वो अच्छी खासी लंबी हो।
Next question, explain the principle of a double cone blender in the mixing of powders. जी यहाँ पे देखिए सवाल पूछा है आपको डबल कॉन ब्लेंडर के बारे में, और डबल कॉन ब्लेंडर आते ही दिमाग में आपके ये आना चाहिए कि ये इक्विपमेंट कहाँ यूज आता है। तो ये मिक्सिंग जो यूनिट ऑपरेशन है उसमें डबल कॉन ब्लेंडर का यूज किया जाता है। जैसे यहाँ पे लिख भी दिया इसने कि explain the principle of double cone blender in the mixing of powders. दो पाउडर्स को आपस में मिक्स करने के लिए जो डबल कॉन ब्लेंडर एक इक्विपमेंट है उसका जो हम यूज करेंगे वो किस सिद्धांत पे चलता है, है ना। तो double cone blender operates the principle of tumbling motion. One word answer, जो डबल कॉन ब्लेंडर है जो कि पाउडर्स को मिक्स करने में काम में लिया जाता है वह टम्बलिंग मोशन के सिद्धांत पर अपना कार्य करता है, है ना। इट्स कॉनिकल, उसका जो कॉन जैसा शेप है, allows for uniform mixing and it is charge and discharge through the same port. Blades और baffles can be added for improved mixing. देखिए पूरा अच्छे ढंग से समझा दिया है कि पहली बात तो डबल कॉन ब्लेंडर मिक्सिंग के लिए काम में आएगा, दूसरा टम्बलिंग मोशन के सिद्धांत पे काम करेगा, तीसरा इसमें एक ही पोर्ट पे डिस्चार्ज और चार्ज के ऑप्शन होते हैं जिससे लगातार एक जैसा टम्बलिंग मोशन होता रहता है, जो इसको यूनिफॉर्म मिक्सिंग में बड़ी मदद करता है। एक अच्छी तरह से मिक्सिंग को करने में डबल कॉन ब्लेंडर अच्छे से बड़ी अच्छी भूमिका निभाता है। What is the working mechanism of a turbine mixture? अब इसमें तो नाम में ही आ गया कि टरबाइन मिक्सचर कहाँ काम आएगा, मिक्सर है तो किसमें काम आएगा, मिक्सिंग करने में काम आएगा। तो ये टरबाइन मिक्सर की मैकेनिज्म पूछी है और साथ ही साथ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में उसकी एप्लीकेशन बताइए। तो देखिए turbine mixture works on the principle of shearing action. ध्यान रखना ये वन वर्ड वाले क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट है, जैसे बॉल मिल का प्रिंसिपल, हैमर मिल का प्रिंसिपल, टरबाइन मिक्सचर का प्रिंसिपल, डबल कॉन ब्लेंडर का प्रिंसिपल, ये वन वर्ड में हमेशा ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जैसे इसमें तो अपन को याद हो गया कि डबल कॉन मिक्सचर यानी D T, D T, double cone का डी, टम्बलिंग का टी, यानी डबल कॉन जो है वो टम्बलिंग मोशन पे अपना कार्य करता है। इसी प्रकार turbine mixture T S, transverse section T S, turbine mixture किस पे आधारित है, शियरिंग एक्शन पे अपना कार्य करता है। तो turbine mixture works on the principle of shearing action. It consist of a circular disc with attached blades. एक गोल डिस्क से ब्लेड्स लगी रहती हैं जो कि radial, producing radial and tangential flows, ये रेडियल और टेंजेंट फ्लोज में चलती है तो turbines are effective for high viscosity solutions such as syrups and liquid paraffins. जो ज़्यादा गाढ़े मिक्सचर्स हैं, जिनमें ऐसे मिक्सचर जिनमें दो गाढ़े लिक्विड्स मिक्स करने हैं आपस में, जो नॉर्मली आराम से मिक्स नहीं होते हैं, तो वहाँ पे टरबाइन मिक्सचर का यूज किया जाता है। टरबाइन मिक्सचर अपने रेडियल और टेंजेंट फ्लो से जुड़े हुए ब्लेड्स की मदद से दो गाढ़े सॉल्यूशंस को आपस में आराम से मिक्स कर देता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे सिरप और लिक्विड पैराफिन को मिक्स करना है या कोई इमल्शन बनाना है, गाढ़ा इमल्शन, तो उसमें टरबाइन मिक्सचर का अच्छा खासा यूज है। उसकी मदद से हम अच्छा गुड लुकिंग फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट बना सकते हैं आराम से। एक बार वापस पढ़ेंगे। व्हाट इज द क्वेश्चन, क्या पूछ रहा है, what is the working mechanism of turbine mixture. Turbine mixture का मैकेनिज्म क्या है? इसका तो सिंपल सा आंसर हो गया टी एस। टरबाइन मिक्सचर जो है वो शेयरिंग एक्शन पे काम करता है। अब एप्लीकेशन, एप्लीकेशन क्या है कि इसमें एक गोल्ड डिस्क पे, गोल्ड डिस्क पे ब्लेड और बेफल्स लगे रहते हैं, जो कि दो गाढ़े सॉल्यूशंस को, जो कि दो गाढ़े सॉल्यूशंस को, है ना, which are used to mix two viscous solutions, है ना। Turbines are effective for high viscosity solutions mixing such as syrup and liquid paraffin and are suitable for emulsification. Turbine mixture shearing action पे काम करता है। ये जो गाढ़ी प्रिपरेशंस मिक्सिंग के बाद जो गाढ़ी प्रिपरेशंस विस्कस प्रिपरेशन बनती है उसको बनाने में इसका नॉर्मली यूज किया जाता है। अब गाढ़ी प्रिपरेशन जैसे कि लिक्विड पैराफिन बनाने में, गाढ़ी सिरप बनाने में, इमल्शन बनाने में। तो ये इसके दोनों जो दो क्वेश्चन पूछे गए थे, पहला क्वेश्चन था वर्किंग मैकेनिज्म, दूसरा था एप्लीकेशन, दोनों के आंसर शॉर्ट में दे दिए। वर्किंग मैकेनिज्म शियरिंग एक्शन पे काम करता है। एप्लीकेशन, एप्लीकेशन में हो गया turbines are effective for high viscosity for making high for making high viscosity solutions जैसे कि सिरप या लिक्विड पैराफिन और सूटेबल फॉर इमल्स, और उसके अलावा इमल्सन बनाने में भी टरबाइन मिक्सचर का यूज होता है। चलिए ये क्वेश्चन हो गया। Next question, what is the definition of filtration? Filtration की एग्जैक्ट परिभाषा क्या होती है? जैसे फिल्ट्रेशन तो अपन समझते ही हैं सब, और फिल्ट्रेशन को एकदम pharmaceutics की फॉर्म में लिखना है तो filtration is the process of separating solid from fluids. Fluid में से सॉलिड मटेरियल को अलग करना फिल्ट्रेशन कहलाता है, है ना। तो filtration is the process of separating solid from fluid. कैसे कर सकते हैं? जब किसी लिक्विड को पोरस मीडियम में से, छन्नी में से, छलनी में से निकाला जाएगा तो वाटर यानी फ्लूइड तो निकल जाएगा, सॉलिड मटेरियल उस पोरस मीडियम के ऊपर रह जाएगा, है ना। तो इसी को लिखा है लैंग्वेज में, filtration is the process of separating solid from fluids by passing a mixture through a porous medium. उससे क्या होगा, that retains the solid while allowing the fluids to pass through, है ना। फिल्ट्रेशन एक ऐसा प्रक्रिया है, filtration is a process in which solids are separated from fluids. Filtration एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें तरल पदार्थों में से सॉलिड को अलग किया जाता है। वो किसकी मदद से करेंगे? It is done by a porous medium, it is done with the help of a porous medium. छिद्रित माध्यम से इसका पूरा कार्य संपादित किया जाता है। <coughs> Filtration is the process of separating solid from fluids and it is done by use of porous medium. Porous medium allows the liquid to pass through and retain the solid. ये जो पोरस मीडियम होगा वो सॉलिड को तो रिटेन करेगा और लिक्विड को अलाउ करेगा पास होने में। चलिए next question, how does the Kozeny Carman equation express the rate of filtration? Important question है, कई बार आया हुआ है। कॉजनी कैरमैन इक्वेशन की मदद से फिल्ट्रेशन को कैसे एक्सप्रेस किया जाता है, यहाँ पे आपको ये इक्वेशन याद करनी होगी, दो तीन बार लिखने पे इक्वेशन याद हो जाएगी। Delta P C upon L is equal to K one mu V bracket one minus E का whole square S zero whole square by E का क्यूब। यहाँ पे ये आप इक्वेशन नोट कर लीजिए, इसको तो आपको लिख लिख के ही याद करना होगा। यहाँ पे आपको जरूर ये जरूर बताना है कि पी क्या है, एल क्या है, के क्या है, ई ये क्या है, एस क्या है, ये सब चीजें इसको आपको बतानी होगी। चलिए next question, how does a freeze dryer work in drying process? Drying process में फ्रीज ड्रायर का महत्व बताइए, या फ्री ड्राइंग प्रोसेस में जो फ्रीज ड्रायर हम काम में लेते हैं वो अपना काम कैसे करता है। तो in a freeze dryer water is removed from a frozen state by sublimation, where heat is supplied transferring as latent heat causing ice to sublimate directly into a vapour state. Freeze dryer में क्या होता है कि ड्राइंग का मतलब है, पहले आपको इसमें समझना होगा ड्राइंग का मतलब क्या, कि कोई भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट की ड्राइंग करनी है तो उसका मतलब क्या, ड्राइंग का मतलब है उसमें से वाटर कंटेंट को हटाना, उसमें से वाटर कंटेंट को हटाना। तो फ्री-, फ्रीज ड्रायर में क्या होता है कि पूरे पूरे वाटर कंटेंट को पहले सॉलिड में कन्वर्ट करते हैं, पूरे पूरे वाटर कंटेंट जो है वो सॉलिड में कन्वर्ट होता है, यानी आइस में कन्वर्ट होता है। उसके बाद क्या किया जाता है, इसमें लेटेंट हीट की मदद से जो सॉलिड है वो लिक्विड में चेंज नहीं होके सीधा ही सब्लिमेट हो जाता है, सीधा ही वेपर स्टेट में चला जाता है, उसको सीधा वेपर स्टेट में बाहर अलग से कलेक्ट कर लेते हैं। तो ये है फ्रीज ड्रायर का मेन मैकेनिज्म। यानी कि इसमें क्या होगा, जो वाटर कंटेंट होगा वो, जो वाटर कंटेंट होगा वो सॉलिड फॉर्म में, यानी कि आइस में, उसको सीधा का सीधा क्या करेंगे, सीधा का सीधा सब्लिमेशन हो जाएगा उसका, यानी कि it does not convert into liquid state में वो कन्वर्ट नहीं होगा, सॉलिड से सीधा का सीधा बनेगा वो गैस, उसको कहते हैं सब्लिमेशन। अपन कहते हैं ना उड़ गया, जैसे कपूर की गोली होती है, सीधा के खुले मत रखना उड़ जाएगा, उसको उस, उसका मतलब है सब्लिमेशन, यानी कि जो सॉलिड है उसका लिक्विड फेज नहीं आया, सॉलिड से सीधा ही वेपर बन गया, है ना। तो फ्रीज ड्रायर में यही प्रोसेस होता है। फ्रीज ड्रायर, पहली बात तो फ्रीज ड्रायर काम में क्यों लेते हैं कि वाटर का रिमूवल के लिए। अब इसमें वाटर का रिमूवल जो है वो कैसे होता है, फ्रोजन स्टेट में से, यानी बर्फ जम जाती है। फ्रोजन स्टेट का सीधा क्या किया जाता है, सब्लिमेशन, जहां वेयर हीट is supplied वो transferring as latent heat and then causing ice to sublimate directly into vapour state. तो फ्रीज ड्रायर आप याद रखना, फ्रीज ड्रायर में जो मेन मैकेनिज्म है वो है सब्लिमेशन। क्या है? सब्लिमेशन। इसमें वाटर को सॉलिड स्टेट में से सीधा वेपर स्टेट में सब्लिमेट किया जाता है लेटेंट हीट की मदद से। Next question, what are elixirs used for and how should they be stored? सबसे पहले आपको समझना होगा एलिक्सर क्या होता है। तो elixir are clear flavour sweetened, यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे अंडरलाइन होगा कि हाइड्रो अल्कोहलिक लिक्विड होते हैं, हाइड्रो अल्कोहलिक लिक्विड होते हैं, इनमें अल्कोहल का यूज किया जाता है। Preparations for oral administration, orally oral dosage form है, लिक्विड डोजेज फॉर्म है। एलिक्सर एक clear flavoured sweetened hydro alcoholic preparation है। तो इनका स्टोरेज के लिए सिंपल सा, they are, they should be stored in tightly closed light resistant containers in a cool place due to the presence of alcohol and volatile oils. Volatile oil और अल्कोहल की मौजूदगी की वजह से एलिक्सर को हमेशा एयर टाइट कंटेनर में कूल एंड लाइट रेजिस्टेंट जगह पे रखा जाता है। Next question, differentiate between hard gelatin and soft gelatin capsules. Capsules ये भी परंपरा से आने वाला सवाल है, हमेशा इस तरह के सवाल आते हैं। डिफरेंस वाले सवाल जो होते हैं वो एग्जामिनर के फेवरेट क्वेश्चन होते हैं, है ना। तो हार्ड जिलेटिन और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के बारे में बताइए। तो इसमें देखना हार्ड जिलेटिन कैप्सूल जो है वो उसके दो भाग होंगे, बॉडी एंड कैप, वो सिलेंड्रिकल फॉर्म में होगा, जबकि soft gelatin capsule single unit होगी, वो कभी भी सिलेंड्रिकल नहीं, राउंड।